मौदा तालुका के अंतिम छोर पर स्थित आरोग्य वर्धिनी स्वास्थ्य सुधार केंद्र में कई ग्रामीण मरीज रोज इलाज करवाने आते हैं। पर अब मानो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे आरोग्य वर्धिनी स्वास्थ्य सुधार केंद्र को ही बीमारी हो गई है, क्योंकि केंद्र की चारों ओर घनी घास उगाई है, जिस कारण नागरिकों को समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। मौदा तालुका के अंतिम छोर के खात में एक आरोग्य वर्धिनी स्वास्थ्य सुधार केंद्र है। इस केंद्र में दवा उपचार के लिए मरीजों का रोजाना आना जाना चलता रहता है। करीब पंद्रह गांवों से जुड़ा ये केंद्र अब हरी घास से घिरा हुआ है। यहाँ के चिकित्सा अधिकारी किसी भी तरह का ध्यान नहीं दे रहे हैं और रात में रेंगने वाले छोटे छोटे कीड़े, साथ ही कई विषारी प्राणियों से अब मरीजों को समस्या होने लगी है। यहाँ से आने जाने वाले मरीजों को अपनी जान जोखिम में डालनी पड़ती है। एक तस्वीर हमारे सामने आई है कि ये केंद्र अब हरी घास रोग से ग्रसित है। ग्रामीण क्षेत्रों के प्रत्येक नागरिक को स्वास्थ्य का ध्यान रखने की आवश्यकता है। सरकार मरीजों के इलाज और सुविधाओं पर करोड़ों रुपए खर्च करती है। सरकार भी हर नागरिक को निरोगी बनाने के लिए संकल्पित है, लेकिन स्वास्थ्य केंद्र में डॉक्टरों की लापरवाही के कारण अब खात स्थित आरोग्य वर्धिनी स्वास्थ्य केंद्र हरी घास रोग की चपेट में आ गया है। इस केंद्र के चारों तरफ कम से कम तीन से चार फीट घास उग पड़ी है। साथ ही कुछ इलाकों में कई जानलेवा प्राणी भी दिखाई दे रहे हैं। रात में यहाँ रहने वाले डॉक्टरों और कर्मचारियों को कोई डर ही नहीं है और देखा जाता है कि उन्हें आम मरीजों से भी कोई लेना देना नहीं है। इन गंभीर मामलों पर किसी का ध्यान नहीं जाने से अब मरीजों की जान दांव पर लगी है। केंद्र के पीछे कुछ स्टाफ क्वार्टर भी घास से घिर चुके हैं। इस आवास में रहने वाले चिकित्सक के आवास की स्थिति काफी खराब हो चुकी है। आवास में प्रवेश करने पर दुर्गंध आती है, साथ ही शौचालय में भी बहुत ज्यादा गंदगी फैल चुकी है। कुछ आवासों की हालत तो बेहद खराब हो चुकी है और चिकित्सा अधिकारी मानो ऊंटों से बकरे भगाते नजर आ रहे हैं। वरिष्ठ अधिकारी इस ओर ध्यान दे और केंद्र का निरीक्षण करे। वहीं ग्रामीण क्षेत्र के नागरिक चिकित्सा अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग भी करते हुए नजर आ रहे हैं।
घाणीचे साम्राज्य तयार आहे आपल्या खातपी प्राथमिक आरोग्य केंद्रामध्ये त्याबाबत आपलं प्रतिक्रिया पाहिजे आहे. सर नहीं कल तो वो सब बात बराबर है लेकिन इसमें बड़े बड़े अजगर निकल गए तो उसके बारे में क्या किए और ये इतना सारा घान कैसा तैयार हुआ?
कल वगैरह साफ करने लगाते सुनो ढोलवार साहब कल वगैरह हम लगा देते वो।
नहीं यानी आज अगर कम ज़्यादा हो गया तो उस, उसके लिए कल जवाबदार रहोगे क्या आप?
नहीं नहीं, इधर सुनो तो।
कल एक एक दो को लगा के बाबू को बोल के वो साफ कर लेते इधर को बगल का। और इधर का जो है वो ग्राम पंचायत वालों ने लगाया वो पेड़ वेड़ नहीं क्या?
तो इसके लिए ग्राम पंचायत जवाबदार है क्या आप जवाबदार हो?
नहीं, इधर का क्या है, इधर ये जो जो है ना बीच में वो ग्राम उनको मैं कल ही जाके मैं मिलता ग्राम उनको साफ करने लगा तो। अभी वो सरपंच मैडम डाके सरपंच मैडम थे, अभी ये वैद्य मैडम है। वैद्य मैडम को बोल के कल वगैरह नहीं क्या इधर का साफ, इधर का हम ये, ये जो रह गया ना साफ की वजह से रह गया वो दो चार लोग आए थे।
ये कितने दिन में साफ करवा लोगे?
बस हो जाता वो तीन चार दिन के अंदर वो साफ सफाई करने लगा।
KESARI UJALA NEWS के लिए मौदा से अनिल ढोलवाल की रिपोर्ट।